दोस्तों अगर आपको भी नहीं पता कि PTM की KYC का कमिशन कब मिलता है और अभी तक अगर आपको नहीं मिला और आप ये जानना चाहते हैं कि आपको कमिशन अगला कब मिलेगा तो आप इस वीडियो को शुरू से आखरी तक पूरा जरूर देखेगा मैं हूं समर्जी सिंग और आप देख रहे हैं अपना यूटीब चैनल प्यो टेक टॉक तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ मलगे इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसी इंफर्मेटिव वीडियो को देख सकें जो पेटियम की केवईजी का क्लेम है अभी तक चार बार अल्रेडी पेटियम का क्लेम आ चुका है लेकिन दोस्तों अभी भी काफी सारे बीयो बिजेंट्स बीसी एजेंट्स ऐसे जिनको पेटियम का क्लेम नहीं मिला तो पहले Friends मैं आपको बता देते हूं कि PayTm का claim कब कब आ चुका और किन लोगों को PayTm का claim मिल चुका है और जिनको अभी तक PayTm का claim नहीं मिला है उनके बारे में भी हम आगे बात करेंगे रिंगे जो PayTm का पहला claim था वो 14-जनवरी 2019 को आ गिया था अगला claim दोस्तो 17 जनवरी को आया था और उसके बाद दोस्तो काफी दिन तक PTM का claim नहीं आया था उसके बाद दोस्तो अब regular start हो चुका है PTM का claim आना अब जो claim आया फरवरी में वो 13 फरवरी को आया है claim और उसके बाद 20 फरवरी को आया अभी तक दोस्तो खाली उनी B agents या BC agents को claim दिया गया है जिनकी KYC जनवरी में start हो चुकी थी 26-27 जनवरी तक का जितना भी claim था वो अभी तक आ चुका है जिन लोगों को PTM का KYC का claim अभी तक नहीं मिला तो उनको कम मिलेगा दोस्तो आपको जल्दी PTM का claim मिलना शुरू हो जाएगा क्योंकि अभी तक सिर्फ उन लोगों को PTM का claim नहीं मिल पाया जिनकी KYC जनवरी के लास वीक में या फरवरी में start हो नेक्स वेडनेसे या नेक्स नेक्स वेडनेसे से उन सभी लोगों का भी PTM का claim आने लग तो friends उमीर आपको आज की information अच्छी लगी होगी अगर आपको आज की information अच्छी लगी तो please आप इस वीडियो को like कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को share कीजिएगा thank you so much आज के वीडियो देखने के लिए